मौसम समाचार में आपका स्वागत है मौसम की लेटिस्ट खबरे पाने के लिए तुरंट सब्सक्राइब करें MTV News इंडिया को और किस जिले की मौसम जानकारी आप जानना चाहते हैं हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं नौइडा गाजयबास से लेकर लखनों तक बारिश का अलर्ण जाने 26 जनवरी तक कैसा रहेगा यूपी का मौसम आपको बता दे यूपी के कई जिलों में रात में बूंदाबांदी का सिलसला जारी है वहीं वीकेंड पर कुछ लाकों में ओले भी पड़े थे मौसम विभाग के मुताबिक उत्तपरदेश के विभिन जिलों में 26 जनवरी तक हलके से मद्यम बारिश होने की संभावना है आए जानते हैं यूपी के मौसम का हाल पिछले कुछ समय से एक के बाद एक पस्चिमे विच्छोग के आने का सिलसला जारी है जिसका असर पूरे उत्तर भारत के मौसम पर देखने को मिल रहा है उत्तपरदेश के मौसम पर भी इसका पूरा असर देखा जारा है यूपी के कई अलाकों में सोमवार रात से बूंदाबांदी का सिलसला जारी है वहीं इससे पहले कुछ इलाके में ओले भी पड़े थे मौसम विभाग के मुताविक प्रदेश को चल इससे राहत मिलने के आसार नहीं है इसके साथ प्रदेश में एक बार फिर ठंड बढ़ने वाली है आए जानते हैं उत्तर प्रदेश के मौसम का हाल नौइडा में बारिश ताज़ा मौसम की बात करें तो दिल्ली के आसपास के इलागों में कल रात से हलकी बुदाबादी देखने को मिली है इसके साथ ही आज पूरे दिन ऐसे ही हालात बने रहने के आसार है मौसम विभाग के मुताफिक नौइडा में 25 और 26 जनवरी को आस्वान में बादल और हवाओं की साथ बारिश के आसार बने हुए है हलाकी 26 जनवरी को यहां बारिश से राहत मिल सकती है लेकिन 27 से 29 जनवरी तक एक बार फिर हलकी बारिश देखी जा सकती है इस दोरान नियुनतम तापमान 13 से 14 डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा और अधिकतम तापमान 21 से 23 डिग्री सेल्सियस तक रह सकता है मौसम की इस तबदीली की वज़ा पश्यमी हिमाले छेत्र सक्रिय पश्यमी विच्छोब है इसके लावा 27 जनवरी 2023 से एक ताजा पश्यमी विच्छोब सक्रिय हो रहा है जिसका अधसर उत्तर पश्यम भारत पर देखने को मिलेगा इससे पश्यमी हिमाले छेत्र में 27 से 29 जनवरी तक मैदाने इलाकों में बारिश और पहाडी इलाकों में बर्फबारी होने के आसार है आगरा और बांदा समेत कैजलों में बदला मौसम आज फिर यूपी में बारिश के साथ ओले गिरने का अलर्ट मिलते हैं इसी प्रकार की अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत